पार्टी रमेश धन्यवाद थैंक यू रमेश धन्यवाद धन्यवाद कांग्रेस पार्टी प्रियंका गांधी कांग्रेस पार्टी धन्यवाद मानसिंह जी धन्यवाद बहुत धन्यवाद शाबाश।
नमस्कार, सामने दिखाई दे रही तस्वीरें सिरसा की है, जहां पे आपको बता दें कि कुमारी सैलजा को बूस्ट करने के लिए जो है वो प्रियंका गांधी जो है वो सिरसा के अंदर आ चुकी हैं और लगातार रोड शो की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। देखिएगा कि किस प्रकार से भारी संख्या में लोगों का हुजूम जो है वो यहाँ पे उमड़ा हुआ है और लगातार प्रियंका गांधी को सपोर्ट करने के लिए और इसके साथ साथ कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी कुमारी सैलजा को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे जो है वो काफ़ी अच्छी संख्या में कांग्रेस पार्टी के समर्थक जो है वो पहुंचे हुए हैं। यहाँ पे तस्वीरें देखिएगा कि प्रियंका गांधी जो है वो रथ पे सवार होकर के लोगों का अभिवादन करती हुई, रोड शो करती हुई दिखाई दे रही है। और उनके साथ अगर बात करें तो किरण चौधरी जो है वो मंच पे मौजूद है, उनके साथ रथ पे मौजूद है, कुमारी सैलजा मौजूद है और कालावाली से विधायक की अगर बात करें तो शीशपाल केरवाला मौजूद है और अमित सिहाग जो कि डबवाली से विधायक है वो उनके साथ जो है वो रथ पे सवार होकर के लोगों का अभिवादन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे तस्वीरें देखिएगा, ये रोड शो की अगर बात करें तो सिरसा की अनाज मंडी के पास में स्थित श्याम बगीची से ये रोड शो की शुरुआत हुई है और पूरे बाजार से होते हुए श्याम बगीची के बाद अगर बात करें तो जगदेव सिंह चौक, उसके बाद भगत सिंह चौक और सुभाष चौक होते हुए भगत सिंह चौक, भगत सिंह चौक से परशुराम चौक और परशुराम चौक से सुरखाब चौक और सुरखाब चौक के बाद लालबत्ती चौक और उसके बाद जो है वो सागवान चौक पे जो है वो इस रोड शो का जो समापन होना है। और समापन के अवसर पर प्रियंका गांधी क्या संबोधन देती हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन लगातार जो है वो कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं का हुजूम देखिएगा आप, उनका जोश देखिएगा कि लगातार जो है वो प्रियंका गांधी को देखने के लिए, प्रियंका गांधी को सपोर्ट करने के लिए, उनको समर्थन करने के लिए लगातार लोग जो है वो यहाँ पे पहुंचे हुए दिखाई दे रहे हैं। काफी उत्साह के साथ लोग जो है वो प्रियंका गांधी को यहाँ पे समर्थन करते हुए दिखाई दे रहे हैं और लगातार जो है वो जहां तक भी नजर जाती है वहां तक जो है वो लोगों का भारी हुजूम जो है वो हमें यहाँ पे लगातार देखने को मिल रहा है। अगर पूरी तस्वीरें मैं आपको दिखाना चाहूं तो ये तस्वीरें देखिएगा, श्याम बगीची से लेकर के जगदेव सिंह चौक तक जो है वो रोड के दोनों तरफ लोगों का जमावड़ा जो है वो लगातार लगा हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि कुल मिलाकर के यूं कहें कि एक सफल रोड शो का आयोजन जो है वो कांग्रेस पार्टी की प्रत्याशी कुमारी सैलजा के समर्थन में जाता हुआ लगातार दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पे बात करें तो प्रियंका गांधी जिस मकसद से प्रियंका गांधी जो कुमारी सैलजा को ताकत देने के लिए जो आई थी वो कहीं ना कहीं ताकत देती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में तस्वीरें जो है वो लगातार आप देखिएगा कि लगातार जो है वो प्रियंका गांधी लोगों का अभिवादन स्वीकार करती हुई दिखाई दे रही है और लोग जो है वो प्रियंका गांधी और तमाम नेताओं के रथ पे जो है, जो रथ पे सवार नेता हैं उनका जो है वो फूल बरसा करके उनका स्वागत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इतनी गर्मी के अंदर, चिलचिलाती धूप के अंदर जो है वो लोग लगातार जो है वो यहाँ पे पहुंचे हुए हैं और कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी कुमारी सैलजा को लगातार समर्थन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। खैर, आने वाले समय में क्या नतीजे रहते हैं वो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल अगर बात करें तो कुमारी सैलजा के इस रोड शो से कुमारी सैलजा के चुनाव प्रचार को एक बहुत बड़ी गति मिलती हुई दिखाई दे रही है। खैर, आने वाले समय में 25 मई को लोग क्या फैसला करते हैं कि क्या कुमारी सैलजा के पक्ष में मतदान करते हैं या फिर डॉक्टर अशोक तंवर के पक्ष में मतदान करते हैं, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल अगर बात करें तो प्रियंका गांधी को जिस मकसद के लिए यहाँ पे रोड शो के लिए बुलाया गया था, प्रियंका गांधी जो रोड शो करने आई थी, वो मकसद कहीं ना कहीं सफल साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है।